क्या लोग आपको Ignore करते हैं? आप अपनी तरफ से तो सब कुछ अच्छा करने की कोशिश करते हो, लेकिन फिर भी आपको उतनी इंपॉर्टेंस नहीं मिलती जितनी आप चाहते हो। आप लोगों से बात करना तो चाहते हो, लेकिन वो आपकी ओर जरा भी ध्यान नहीं देते हैं। आप कितनी भी कोशिश कर लो, लेकिन फिर भी आप Ignore हो ही जाते हो। लेकिन वहीं कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जिनकी सभी बहुत वैल्यू करते हैं और जिन्हें कोई भी चाहकर भी कभी Ignore नहीं कर पाता। अगर आप भी उनका ये सीक्रेट जानना चाहते हो तो हम आपको एक ऐसा फोर स्टेप गाइड फॉर्मूला बताने वाले हैं, जिसको समझने के बाद आपको कोई चाहकर भी कभी Ignore नहीं कर पाएगा। स्टेप वन, जब भी कोई आपको Ignore करता है या फिर आपको जानबूझकर इंपॉर्टेंस नहीं देता है तो वो यही चाहता है कि आप उस चीज पर ध्यान दो और रिएक्ट करो, क्योंकि इस चीज से उन्हें सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन या सुपीरियरिटी मिलती है। लेकिन क्या होगा अगर उनकी इग्नोरेंस की तरफ ध्यान देने के बजाय आप इस चीज को अपना अटेंशन ही ना दो और ऐसे रिएक्ट करो कि आपको कोई ज्यादा फर्क ही नहीं पड़ता। आपके आसपास ऐसे लोग हैं जो आपको इंपॉर्टेंस देते हैं, ये उनको ये दिखाएगा कि वो आपको Ignore करके खुद का ही घाटा करवा रहे हैं, ना कि आपका। और जब वो इस चीज को समझ जाएंगे तो फिर वो आपको Ignore करना छोड़ देंगे और आपकी इंपॉर्टेंस को समझकर आपको वैल्यू देना स्टार्ट कर देंगे। स्टेप टू, डार्क साइकोलॉजी ने हमें एक चीज सिखाई है कि परसेप्शन is reality. इसका मतलब जैसी हमारी धारणा यानी देखने का नजरिया होता है, वैसी हमारी नजरों में रियलिटी होती है। इसी वजह से जो चीज आपको सच्चाई लग रही है, वहीं दूसरी तरफ कोई और पर्सन उस चीज को बहुत अलग नजरिए से देखेगा। फॉर एग्जाम्पल, इस पिक्चर को एक बार देखो। इस पिक्चर में एक इंसान इसे सिक्स समझ रहा है और दूसरा इसे नाइन समझ रहा है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि एक इंसान उस बात को सच मानता है जो उसका माइंड अपने सराउंडिंग्स को देख के समझ पाता है, ना कि उस बात को सच मानता है जो कि रियलिटी है। इसी के अकॉर्डिंग आपको भी लोगों के माइंड में अपनी इमेज को बदलना होगा। आपको उनके पर्सपेक्टिव को मैनिपुलेट या चेंज करना होगा, उन्हें उनकी सोच को क्वेश्चन करने पे मजबूर करना होगा, जिससे कि वो आपको दोबारा से एक दूसरी नजर से देखना शुरू कर दे। अगर आपका कोई करीबी अब आपको इंपॉर्टेंस नहीं दे रहा और Ignore कर रहा है तो सीधा उसे ब्लेम करने के बजाय पहले सोचो कि आपने उसके माइंड में अपनी इमेज क्या बना रखी है। स्टेप थ्री, पेशेंस एक इंपॉर्टेंट चीज है जिसमें डार्क साइकोलॉजी पूरी तरह से बिलीव करती है। ये आपको उन्हें Ignore करने के तरीके आराम से सोच समझकर कोई रिएक्शन या जवाब देने के लिए तैयार करता है। टाइमिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि सही समय पर जवाब देना सामने वाले के बिहेवियर को समझने में मदद करता है। आपको उन्हें डायरेक्टली आप मुझे Ignore क्यों कर रहे हो ये सवाल पूछने की अर्ज और इच्छा को कंट्रोल करना होगा और सही समय के आने का इंतजार करना होगा। जैसे एक ईगल यानी बाज अपने शिकार को अच्छे से ऑब्जर्व करके उनकी कमियों को जानकर और कब उनका शिकार किया जा सकता है, इन सब चीजों को एनालाइज करके सही टाइम पे अटैक करता है। इस तरीके से जब आप उनके Ignore करने पे ध्यान नहीं देते हैं और उनके इंटेंशंस का ध्यान रखते हैं तो आपको उनके बिहेवियर को समझने का चांस मिलता है। आप एक कैलकुलेटेड स्ट्रेटजी बना सकते हैं जो कि आपकी जीत को इंश्योर करता है इस साइकोलॉजिकल बैटल में। स्टेप फोर, लास्ट में मैं बस यही कहना चाहूंगा कि आपको अपने नैरेटिव को चेंज करना होगा और ये समझना होगा कि आपकी पहचान दूसरों के अकॉर्डिंग नहीं बनती, बल्कि इससे बनती है कि आप उसका किस तरह से जवाब देते हैं। इसीलिए आपको अपने एक्शंस पर कंट्रोल करना चाहिए और अपने बिहेवियर और इमोशंस को अपने ही हाथ में रखना चाहिए। किसी के भी Ignore करने या ना करने से आपको इतना भी ज्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि आप खुद के बारे में बुरा फील करने लग जाओ। बस अपने आप को इतना ज्यादा वैल्यूएबल बना लो कि कोई आपको चाहकर भी Ignore ना कर पाए। फॉर एग्जाम्पल, इमेजिन करो कि आप एक ग्रुप प्रोजेक्ट में काम कर रहे हो और एक पर्सन आपको Ignore कर रहा है, लेकिन आप अपने स्किल्स, लीडरशिप क्वालिटी शो करके उन्हें मजबूर कर देते हैं कि वो आपको एक्नॉलेज करे, आपको Ignore ना कर पाए और आपको इंपॉर्टेंस दें। तो ये है चार कुछ ऐसे स्टेप्स जिनका इस्तेमाल करके आप अपनी इंपॉर्टेंस क्रिएट कर सकते हैं और Ignore होने से बच सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों या फैमिली मेंबर्स के साथ ये वीडियो शेयर करो और हाँ, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।